हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. यदि अभी तक भी आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। साइंटिफिक क्लिनिकल प्रिवेंटिव एजुकेशन के लिए ज़रूरी है कि आप अपडेटेड रहें और जो भी नए वीडियो आएँ वो फिर डायरेक्टली आप तक पहुँचें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ब्लेसिंग होगी आपकी तरफ से, हमारे लिए motivation होगा। और आप कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को पूरा देखें। तो आज हम बात करते हैं कि laxatives यानी कब्ज़ की जो दवाई है वो ओवरडोज लोग करते हैं, उसका डिपेंडेंट लोगों को हो रहा है और कब्ज़ की दवाई के कारण लोगों का पेट, लोगों की आंत कमज़ोर हो जाती हैं और एक समय के बाद पता लगता है कि कब्ज़ की दवाई लिए बगैर सुबह पेट साफ नहीं होता, मोशन नहीं आती। और जैसे जैसे हम प्रोग्रेस करते हैं आगे laxatives के साथ यानी कब्ज़ की दवाई के साथ, तो हमें कुछ ज़्यादा डोज लेनी पड़ती है या फिर हमें कोई ब्रांड चेंज करना पड़ता है, यानी और स्ट्रॉन्ग, फिर और स्ट्रॉन्ग डोज और ज़्यादा, ये सब कुछ चलता रहता है। और एक दिन हमें पता लगता है कि कोई भी कब्ज़ की दवाई काम नहीं करती है, हमें स्टूल पास नहीं होता है अच्छे से, हम एनिमा भी लगाते हैं, बहुत सारे घर के नुस्खे भी अपनाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है वो बनी रहती है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि कोई भी laxative आपके लिए बहुत ही नुकसानदायक है। उससे ना केवल हैबिट होती है बल्कि उसका जो ओवरडोज है वो आपकी इंटेस्टाइन को डैमेज करता है। और जो इंटेस्टाइन की सेंसिटिविटी है, जो हमारी बॉडी के अंदर गैस्ट्रिक कंटेंट्स हैं, यानी इसको इस तरह के से आप समझिए, हमारे पाचन तंत्र को रेगुलेट करने के लिए, सिस्टमिक फंक्शनिंग के लिए बहुत ज़रूरी है कि सलाइवा का सिक्रीशन अच्छा हो, एच सी एल का प्रोडक्शन प्रॉपर हो, प्लस जो हमारे एंजाइम्स हैं वो प्रॉपरली रहें और जीआई फ्लोरा जिसमें कि विटामिन बी कम्प्लेक्स प्रोड्यूस होता है वो रिस्टोर रहे और इंटेस्टाइन के जो सिक्रीशन है वो भी नॉर्मलाइज रहें। लेकिन इससे बिल्कुल विपरीत उल्टा होता है कि जब हम laxative लेते हैं तो हमारी इंटेस्टाइन ड्राई हो जाती है, इंटेस्टाइन की सेंसिटिविटी कम हो जाती है और हमें भूख प्यास बदल जाती है और हमें काफ़ी कमज़ोरी आती है। और जो कंटेंट या हमारी बॉडी को जो एब्जॉर्ब होने के बाद जो न्यूट्रिशन हमारी बॉडी को मिलना चाहिए वो भी नहीं मिलता है। तो प्रिस्क्राइब्ड या ऑन काउंटर या फार्मासिस्ट से पूछकर या सेल्फ रिकमेंडेशन से कोई भी laxative को आप ओवरडोज ना करें। यदि आप laxative लेते हैं तो laxative, सही laxative का चुनाव करें और laxative केवल एस ओ एस या फिर उतने ही टाइम लें जितने टाइम आपके फिजिशियन ने आपको प्रिस्क्राइब किया है। और मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि laxative से आप जितना बचें उतना बेटर है, क्योंकि लॉन्ग टर्म laxative का जो यूज़ है वो ना केवल आपके बोन्स को, मसल्स को वीकन करेगा, बल्कि आपके टोटल बॉडी में भी वीकनेस पैदा करता है, जिससे कि न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी कई बार देखी जाती है।
तो laxative में यदि किसी को laxative की आवश्यकता भी है तो नेचुरल laxative का चुनाव करें, जिसमें कि ईसबगोल हो सकता है आपका, फाइबर फूड लें अच्छे से, लिक्विड इंटेक इंक्रीज़ करें, एक्सरसाइज करें। और यदि फिर भी किसी को laxative की आवश्यकता होती है तो आप त्रिफला ले सकते हैं। त्रिफला से न केवल laxative का पर्पस सॉल्व होता है बल्कि भूख अच्छी लगती है, आपको एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है और त्रिफला पेट के लिए, कब्ज़ के लिए, गैस के लिए और एब्जॉर्प्शन के लिए एक अमृत का काम करता है। That is a very good medicine. कोशिश ये करें कि किसी भी laxative की आदत ना डालें, आप नेचुरल लाइफ स्टाइल जिएं, आप अपने फूड में पपैया शामिल करें, एप्पल शामिल करें, आ, उसके बाद आप मल्टीग्रेन दलिया खाएं, पोहा खाएं, ओट मील्स लें आप, ईसबगोल लें आप और बेसन का चीला खाएं। यदि आप दाल खाते हैं तो दाल को कम से कम बारह घंटे पानी में डाल के रखें। दाल को कभी भी डायरेक्टली नहीं आ, बनाना चाहिए। दाल काफ़ी एसिडिक है और दाल को आप जितना कम खाएं उतना बेटर है, लेकिन यदि दाल खाते भी हैं तो आप दाल को कम से कम ट्वेल्व आवर्स पानी में डाल के रखिए, उसके बाद मॉर्निंग में आप उसे बना सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि पानी की कमी के कारण भी कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन देखा जाता है। आ, तीन से चार लीटर पानी पिएं। यदि आप हल्का गर्म पानी पी सकते हैं तो इज़ मच बेटर. आप जूस पिएं, आप फ्रूट्स खाएं और आपका जो बेल पत्थर है और जो आपका चुकंदर है, जो आपका गाजर है, जो आपका एप्पल है, ये काफ़ी हेल्दी फूड है फूड हैं। इससे न केवल आपको न्यूट्रिशन मिलता है बल्कि आपका जो जीआई सिस्टम है वो काफ़ी रेगुलेट होता है। तो ये आप अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। मेक श्योर करें कि रेगुलर बेसिस एक्सरसाइज करें। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है कॉन्स्टिपेशन वाले पेशेंट के लिए। मॉर्निंग में गर्म पानी पी के वॉक कर सकते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ सकते हैं या आप थाउजेंड स्टेप्स घर में भी कर सकते हैं। तो उससे आपकी जो इंटेस्टाइन है वो थोड़ी सॉफ्टन हो जाती हैं, एक्टिव हो जाती हैं और आपका स्टूल इजीली पास हो जाता है। आ, उसके बाद ये है कि यदि आपको कोई स्ट्रेस है, यदि आप कोई पेन किलर लेते हैं, कोई एंटीबायोटिक लेते हैं या किसी हार्मोनल थेरेपी पर आप हैं तो उसके कारण भी आपको कॉन्स्टिपेशन हो, हो सकता है। छोटे बच्चे जो जंक फूड बहुत ज़्यादा खाते हैं या घर में बैठे रहते हैं, उस गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स में भी ये देखा जाता है कई बारी पीसीओडी और पीसीओएस में। मेंस्ट्रुअल साइकिल के आसपास भी कॉन्स्टिपेशन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और प्रेग्नेंट फीमेल में भी कॉन्स्टिपेशन बहुत कॉमन है। तो कॉन्स्टिपेशन को जितना आप नेचुरली फूड से रेगुलेट करेंगे, जितना आप नेचुरल फाइबर लेंगे, जितना आप ज़्यादा लिक्विड ले सकते हैं और जितना आप वॉक करेंगे और एक्टिव लाइफ स्टाइल जिएंगे एंड द मेक श्योर करें कि अच्छी नींद लें और स्ट्रेस मैनेज करें और किसी भी तरह की पेन किलर, एंटीबायोटिक, स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल लंबे समय तक आपको कॉन्स्टिपेशन पैदा करता है। तो ये सब आपको ध्यान रखना है, इससे बचने की आवश्यकता है। लेकिन laxatives आ, कोई कॉन्स्टिपेशन का कोई सॉल्यूशन नहीं है, एक रिलीफ है, एक टेम्परेरी रिलीफ है, कोई इलाज नहीं है। इलाज के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी लाइफ स्टाइल को मॉडिफाई करें, आप अपने फूड को ठीक करें और आप वॉकिंग करें और नेचुरली नेचुरल laxative का चुनाव करें, नेचुरल फाइबर्स का चुनाव करें। अच्छी अमाउंट में फाइबर लेने से, अच्छे अमाउंट में पानी पीने से और वॉक करने से कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाती है। तो कॉन्स्टिपेशन की जो मेडिसिन है वो एक अल्कोहल की तरह है, वो एक आदत पड़ जाती है आपको और डे बाय डे आपकी जो बॉडी है वो ज़्यादा मेडिसिन डिमांड करती है, जिससे कि laxative के कारण लोगों को प्रॉब्लम होती है और laxative छोड़ने से फिर उनका जो कॉन्स्टिपेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ज़रूरत इस बात की है कि laxative का चुनाव सोच समझ कर करें और laxative में आप जितना नेचुरल फाइबर लेंगे या फिर आप नेचुरल laxative लाइक है त्रिफला, तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है, या फिर आप सौंफ का पानी या जीरे का पानी पी सकते हैं। आ, उसके बाद आप बेल पत्थर खा सकते हैं या फिर कुछ फ्रूट्स हैं वो आप खाएं। और जिन लोगों को बहुत ज़्यादा लग, मतलब प्रॉब्लम रहती है तो वो बेल पत्थर खाएं, उसका पफी पार्ट मतलब उसका अंदर वाला जो पार्ट है, और जो एप्पल है वो पूरा खाएं काला या सेंधा नमक के साथ, तो काफ़ी हद तक आपका कॉन्स्टिपेशन नेचुरली ठीक हो जाएगा। बट मेक श्योर करें कि laxative का ओवरडोज, laxative की आदत आपकी आंतों को कमज़ोर करेगी, आपको वीकनेस पैदा करेगी, डिपेंडेंट पैदा करेगी और लॉन्ग टर्म इसके कोई फ़ायदे आपको नहीं होंगे, काफ़ी नुकसान आपको झेलने होंगे। तो laxative इमीडिएटली बंद करें और laxative यदि आपको लेना है तो सही राइट आयुर्वेदिक नेचुरल laxative का चुनाव करें। Thank you very much and take care yourself.